Hello friends, help world channel में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं कि एंड्रॉयड mobile के हेल्प से कैसे किसी भी डॉक्यूमेंट, किसी भी इमेज को pdf में कन्वर्ट किया जाता है। फ्रेंड्स, mobile हमेशा हमारे साथ अवेलेबल रहता है। कई बार हमें कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स को या किसी इमेज को pdf में कन्वर्ट करने की ज़रूरत पड़ती है, तो इसके लिए हम सिस्टम पर, डेस्कटॉप या लैपटॉप पर डिपेंड होते हैं। पर हमें ये पता होना चाहिए कि एंड्रॉयड mobile की हेल्प से भी हम बड़ी आसानी से किसी भी डॉक्यूमेंट या इमेज को pdf में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं किस प्रकार से कन्वर्ट किया जाता है mobile की हेल्प से। इसके लिए फ्रेंड्स, आपको प्ले स्टोर में जाकर एक ऐप है जिसे आपको अपने mobile पर इंस्टॉल करना पड़ेगा। जैसे ही आप इस प्ले स्टोर को क्लिक करेंगे, इस सर्च ऑप्शन में आपको स्मॉल pdf कन्वर्टर इसे टाइप करना है। जैसे ही स्मॉल pdf कन्वर्टर शो हो, इसे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते साथ यहाँ पर आपको इंस्टॉल का ऑप्शन शो होगा। इसे आपको, इस ऐप को अपने mobile पर इंस्टॉल करना है। मैंने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है तो मुझे ओपन का ऑप्शन शो हो रहा है। इंस्टॉल करने के बाद ओपन का ऑप्शन शो होगा, आपको इस ओपन ऑप्शन पे प्रेस करना है। जैसे ही आप ओपन ऑप्शन पे प्रेस करेंगे, आपके सामने ये स्क्रीन अपेयर होगा। यहाँ पर आपको लॉगिन करने का भी ऑप्शन दे रहा है और let's start करने का भी ऑप्शन दे रहा है। तो आप बिना लॉगिन किए भी अपने डॉक्यूमेंट को pdf में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको let's start को क्लिक करना है। जैसे ही आपने let's start को क्लिक किया, ये स्क्रीन अपेयर हो जाएगा। यहाँ पर बोल रहा है it's empty here, start by adding some document. यहाँ पे फिलहाल यहाँ पर ये एम्प्टी है। आपको जिस भी डॉक्यूमेंट को कन्वर्ट करना है उस डॉक्यूमेंट को आपको यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा। ऐड करने के लिए ये जो नीचे प्लस का आइकॉन है इसे आपको प्रेस करना पड़ेगा। जैसे ही आप इस प्लस के आइकॉन को प्रेस करेंगे तो आपके सामने तीन ऑप्शन क्रिएट होगा, कैमरा, फोटो गैलरी और फाइल्स। अगर आपको कोई फोटो लेना है अपने कैमरे से और उसे कन्वर्ट करना है तो आप कैमरा सेलेक्ट करेंगे। आपको अगर फोटो गैलरी से किसी इमेज को सेलेक्ट करना है तो फोटो गैलरी को चूज करेंगे, और अगर किसी फाइल को कन्वर्ट करना है तो फाइल्स को क्लिक करेंगे। मैंने यहाँ पर फाइल्स के ऑप्शन को चूज किया है। जैसे ही फाइल्स का ऑप्शन हम चूज करेंगे, आपके mobile पर जितने भी फाइल्स हैं वो आपको शो होने लगेंगे। आप जिस भी फाइल को कन्वर्ट करना चाहते हैं उस फाइल को आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ मुझे कई वर्ड फाइल भी दिख रहे हैं। मैंने एक वर्ड फाइल सपोज चूज कर लिया फर्स्ट डॉट डी ओ सी को, ये मैंने चूज किया। फाइल सक्सेसफुली एडेड का एक मैसेज शो हो रहा है नीचे। देखिए ऊपर आपको ये फाइल दिखने लगा जिस फाइल को मैंने चूज किया था फर्स्ट डॉट डी ओ सी, ये हमारा वर्ड फाइल है। अब मुझे इसे pdf फॉर्म में कन्वर्ट करना है, तो इसके लिए इस फाइल के बगल में आप देखिए तीन डॉट आपको शो हो रहे हैं। इस तीन डॉट को आप प्रेस करेंगे। जैसे ही आप तीन डॉट को प्रेस करेंगे, आपका फाइल कौन सा है, फर्स्ट डॉट डी ओ सी, ये शो हो रहा है। Convert to PDF, convert to PDF का ऑप्शन दिख रहा है। आपको कन्वर्ट करने के लिए कन्वर्ट to PDF ऑप्शन को प्रेस करना पड़ेगा। इसके अलावा आप इस फाइल को सेंड भी कर सकते हैं, क्लाउड पे सेव भी कर सकते हैं, रीनेम भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। फिलहाल हमें कन्वर्ट करना है तो हमने प्रेस किया कन्वर्ट to PDF.
जैसे ही कन्वर्ट टू pdf को आप प्रेस करेंगे, ऊपर देखिए स्क्रीन पर एक ब्लू लाइन बार बार ब्लिंक हो रही है। ये कन्वर्टिंग फाइल का आपको यहाँ पर मैसेज शो हो रहा है। आपका जो फाइल है वो pdf में कन्वर्ट हो रहा है। जैसे ही फाइल कन्वर्ट हो जाएगा, फाइल कन्वर्टेड सक्सेसफुली, नीचे देखिए एक मैसेज शो हुआ और यहाँ हमारा जो फर्स्ट डॉट डीओसी फाइल था अब वो कन्वर्ट होकर फर्स्ट डॉट pdf फाइल के फॉर्म में स्क्रीन पे शो हो रहा है। तो जो हमारी ओरिजिनल फाइल थी जिसे हमने ऐड किया था वो तो स्क्रीन पे है ही, साथ ही साथ जो आपने pdf के फॉर्म में कन्वर्ट किया है उसके फॉर्म में भी एक आपको फाइल दिख रहा है फर्स्ट डॉट pdf फाइल। अब इस फाइल को आपको सेलेक्ट करना है, इस पर कुछ प्रोसेस करना है, तो इसके बगल के जो तीन डॉट है उसे आपको प्रेस करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने बोला कि फर्स्ट डॉट pdf के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, देखिए यहाँ शो हो रहा है फर्स्ट डॉट pdf। अब आप इस फाइल को कंप्रेस कर सकते हैं, कन्वर्ट टू और किसी दूसरे मोड में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, सेंड कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, रीनेम कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। सपोज आपको फाइल को रीनेम करना है तो रीनेम करने के लिए आप क्या प्रेस करेंगे, रीनेम को आप प्रेस करेंगे। फर्स्ट नाम था, अब आपको जो नाम देना है आपको नाम दे देंगे। सपोज मैंने इसका नाम दे दिया सेकंड। यहाँ ऊपर राइट कॉर्नर में रीनेम का ऑप्शन है, मैंने इसे क्लिक किया, ये फाइल को क्या करेगा, रीनेम करेगा। तो देखिए फर्स्ट डॉट डीओसी जो फाइल था उसका जो कन्वर्ट हुआ था फर्स्ट डॉट pdf था, अब उसको आपने रीनेम किया है तो शो हो रहा है सेकेंड डॉट pdf। अब आप इस फाइल को शेयर भी कर सकते हैं। शेयर करने के लिए सेंड टू ऑप्शन जो आपको शो हो रहा है उसे प्रेस करना पड़ेगा। सेंड टू ऑप्शन को प्रेस करने के बाद जिस भी मीडिया से आपको इसको शेयर करना है उसको आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। सपोज आप व्हाट्सएप के थ्रू शेयर करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जिसे आपको भेजना है उस पर्टिकुलर को चूज करना पड़ेगा। आपने चूज किया, प्रेस किया सेंड के ऑप्शन को और ये आपका सेंड हो गया। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आप इस स्मॉल pdf कन्वर्टर के माध्यम से बड़े ही आसानी से किसी भी फाइल को, किसी भी डॉक्यूमेंट को आप pdf के फॉर्म में आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.